इंडियन ओयल कॉपरेशन द्वारा अपने ग्रहकों को सुविदा देने के लिए किये जा रहे प्रयास लगातार जारी हैं इसी स्रंखला में कमपनी द्वारा उत्तर प्रदेश में अपना एक प्रीमियम उत्पाद कमपोजिट एलपीजी गैस स्लेंडर लॉंच किया है इस स्लेंडर की विशेस्ता ये है कि ये फिलाल परियोग में लाई जा रहे गैस स्लेंडरों के वजन की तुलना में काफी कम वजन का है और इसमें गैस की मात्रा का भी पता लगता रहेगा कंपनी के नवीन कंपोजिट एलपीजी सिलेंडर का सुभारम शनिवार को सांसद हेमा मालनी द्वारा धर्मनगरी वरंदावन में ओमेक्स एंटरनिटी इस्टेथ अपने आवास पर किया गया इसके साथ ही सांसद द्वारा पुजवला लाभार्थियों को निसुल गैस कनेक्शन का वितरन भी किया गया इसके सब्सक्राइब करेंगे तो यह आज मेरी तरफ मैं इसका उद्गातन मैं कर रहे हूं तो मुझे बहुत खुशी हो रहे है कि पूरे हमारे इस एरिया में जितना मतुरा आग्रा इस सारा एरिया में इसका अभी से शुरू हो जाएगे यूस करेंगे आपने अजना के तहीत कनेक्शन भी दिये हैं अभी काफी आए थे हमारे में 15-20 लोगों को मैंने यह दिदिया है मतुरा में 16,000 नहीं लोगों को दे चुके हैं और और देते जा रहे हैं तो इतना इसका डिमांड है तो यह पूरा कौनसेट जो था हमारे प्रधान मंतरी नरेदर बोधी जी का है तो सब महिलाओं के लिए इतना आसानी से काम होना चाहिए बचारे जो खाना बनाते हैं तो बहुत तकलिफ पहले हो जाता है अभी सब खुश है मैं मेरे शेत्र में भी सब जगा पूछते हम आपको मिलता है तो सब लोग हा मिलता है तो उनको खुशी देखते हुए अच्छा लगता हम दोगों को जी तो थांक्स टू हमारे प्रधान मंतरी जी में शेलेंडर की टीमत पे है बहुत जीए तो